Hello everyone, welcome to Sleepy Classes. कैसे हैं आप लोग? होपफुली अच्छे होंगे। तो आपने हमारे साथ जो है MPPSC का प्रिपरेशन किया और आज जो है MPPSC स्टेट सर्विस एग्जामिनेशन 2022 का जो है पेपर हुआ और Paper-1 का हम लोग देखते हैं जल्दी से सॉल्यूशंस। सॉल्यूशंस हम लोग किस सेट का देख रहे हैं? सेट डी का। अभी इस वीडियो में हम लोग देखेंगे क्वेश्चन 1 टू 20। इसके बाद जो है नेक्स्ट वीडियो आएगा, उसमें जो है फर्दर क्वेश्चंस को कवर किया जाएगा। तो चलिए करते हैं start without wasting any time. अगर पहला क्वेश्चन देखें तो क्या है, important concepts introduced in IT act, information technology act 2000। तो कौन-कौन सी चीज़ जो है इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स इंट्रोड्यूस्ड हैं इसमें, अ, इस एक्ट में क्या-क्या इंक्लूडेड हैं। तो हम लोग देखिए सबसे पहले आईटी एक्ट जो है provides legal recognition to transaction done via electronic exchange of data and other electronic means of communication और ई कॉमर्स ट्रांजैक्शन जो होता है वो, वो सब सारा चीज़ जो है वो इसी एक्ट के थ्रू गवर्न होता है। अगर यहाँ पर हम लोग देखें तो ये एक्ट जो है किसको करता है, लीगल रिकॉग्निशन देता है डिजिटल सिग्नेचर्स को, इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड्स को, ठीक है। इसके अलावा जो है बात होती है यहाँ पर कि कोई जो है सर्टिफाइंग अथॉरिटी, ठीक है, किसी का प्रोविजन है, सारे चीज़ का प्रोविजन है इस एक्ट में। तो यहाँ पर आप देख रहे थे मल्टीपल जो ऑप्शंस दिए हुए थे आपके, electronic record, digital signature, certifying authority, तो सारे चीज़ जो है इस एक्ट में इंक्लूडेड है। तो सही ऑप्शन होगा आपका option D, all of the above, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। ऑक्शन और डायनेमिक प्राइसिंग आर एग्जांपल्स ऑफ, तो ये जो है इस, ये ब-, बहुत ही प्राइम एग्जांपल है आपका किसका, बी टू बी कॉमर्स का, ठीक है। बिजनेस टू बिजनेस कॉमर्स बहुत प्राइस सेंसिटिव कॉमर्स होता है ये। तो यहाँ पर जो है ऑक्शन और डायनेमिक प्राइसिंग जो है वो बहुत फ्रीक्वेंटली यूज होता है। इट इज़ अ मतलब अ वे ऑफ, अ, मतलब सेटिंग प्राइस। तो यहाँ पर जो है आपका सही ऑप्शन था ऑप्शन ए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। उसके बाद क्या है, अ डैश, ये अगेन कंप्यूटर के बेसिक से क्वेश्चन था। A dash is use to transfer data packets between two computer networks. दो नेटवर्क के बीच में आपको जो है अगर डेटा पैकेट का ट्रांसफर करना है तो वो किसके थ्रू होता है, राउटर, ठीक है। तो यहाँ पर आपका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है। जिन्होंने भी ऑप्शन बी मार्क किया है उनका बिल्कुल सही है। और इसके बारे में जो है हमारे जो, हमारा जो MPPSC का कोर्स था उसमें जो हमने SCIENCE में जो है ये सब सारा टॉपिक्स कवर किया था। बहुत बे-, ये बेसिक्स ऑफ कंप्यूटर है, जिन्होंने भी कंप्यूटर वाला सेक्शन देखा होगा या इवन हमारे यूट्यूब चैनल पे भी जो, अ, जो सेक्शन पड़ा हुआ है जो फ्री इनिशिएटिव्स है, वहाँ पर भी अगर आपने कंप्यूटर का एक भी स्टार्टिंग का लेक्चर देखा होगा तो वहाँ पर ये सब सारा चीज़ जो है बहुत अच्छे से डील किया हुआ था, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे। A database, a database that contains the names and address of various hosts on internet is called, तो उसको बोलते हैं डोमेन नेम सिस्टम्स, ठीक है। डीएनएस जिसको बोलते हैं is a naming database which internet domains names are located and translated into IP. IP addresses के फॉर्म में जो है वो उसको स्टोर करता है, लेकिन जो है ये कहाँ किस सिस्टम में होता है इसको बोलते हैं डोमेन नेम सिस्टम, ठीक है। तो अगेन आपके लिए जो था ये बेसिक्स कंप्यूटर का था, ये सब सारे चीज़ जो है अगर आप स्टार्टिंग कंप्यूटर का जो फर्स्ट लेक्चर होता है उसमें कवर होता है। अगेन देखिए क्वेश्चन तो इजी होते हैं, लेकिन एग्जाम सिचुएशन में जो है यही क्वेश्चन टफ लगने लगते हैं। लेकिन हाँ, हमेशा से ये कहा गया है कि SCIENCE वाले सेक्शन में, खास करके जो कंप्यूटर वाला सेक्शन होता है या फिर जो बेसिक SCIENCE वाला चीज़ होता है, वहाँ पर आपको क्या करना रहता है, जो आपको बहुत, जैसे कंप्यूटर में अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा तो बहुत कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। जैसे आपसे I P, I P के बारे में पूछ लिया जाएगा, डी एन एस के बारे में पूछ लिया जाएगा, जैसे ये कनेक्शन राउटर्स के बारे में पूछ लिया गया, तो बहुत छोटे मोटे चीज़ पूछे जाते हैं। लेकिन हाँ, आपको इनके बारे में पता होना चाहिए, नहीं तो वहाँ पर आप जो है वो कन्फ्यूज़ हो जाएंगे, ठीक है। क्योंकि domain name service, domain name system एक ही जैसा अगर आपने फुल फॉर्म नहीं जानते आप, तो वहाँ पर आपसे गलती हो सकती है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे। क्वेश्चन फाइव था आपका, consumer fix price on their own which business accept और decline comes under the model. ये किस मॉडल के अंदर आता है आपका, तो आता है सी टू बी, ठीक है। Consumer to business is a business model in which consumer and मतलब जो कंज्यूमर जो है वो क्या करते हैं, क्रिएट वैल्यू करते हैं और बिजनेस जो है उसको वो कंज्यूम करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो है अगेन जो है आप जैसे फॉर एग्जाम्पल आपका रिव्यूइंग, जैसे आप देखते हैं कि आपके कोई जो कस्टमर होता है वो रिव्यू करता है, ठीक है, तो उसके लिए उसको जो है जो है एक प्राइस मिलता है। तो अगेन जो है इस चीज़ का छोटा-छोटा जैसे concept B to B, B C to B, ठीक है, बी टू सी, ये सब आपको पता होना चाहिए। और अगर आपको नहीं भी पता तो जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि consumer fix, fix prices on their own which business accept, मतलब यहाँ पर क्या हो रहा है कि कंज्यूमर जो है वो दे रहा है बिजनेस को कुछ, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जो है कौन सा बिजनेस हो जाएगा आपका, मतलब कौन सा, अ, मोड हो जाएगा, वो हो जाएगा सी टू बी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। उसके बाद देखिए अगेन ये तो हमेशा से न्यूज़ में था, बजट में भी देखिए हमारे जो हमारा पेड कोर्सेज था MPPSC का, वहाँ पर हमने ये सारा चीज़ कवर किया था। जो बजट वाला सेक्शन में, में था, क्योंकि अटल प्रगति पथ के लिए जो है एलोकेशन था बजट में, तो ये क्वेश्चन आपसे बनना ही बनना था, ये ईजी पिकिंग्स था कि अटल प्रगति पथ जो है इज रिलेटेड टू कौन सा रीजन है आपका, चंबल रीजन है। बेसिकली ये कहाँ श्योपुर, मुरैना और भिंड डिस्ट्रिक्ट से पास करेगा, जो कि आप जानते हैं इस रीजन में पड़ता है। तो आपका ऑप्शन डी जो है वो बिल्कुल सही है। इसको, अ, चीफ मिनिस्टर ने भी बोला था कि इस प्रोजेक्ट के बाद जो है चंबल रीजन में काफ़ी ज़्यादा इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ इंक्रीज होगा। तो अगेन ये क्वेश्चन बहुत ही अब बोल सकते हैं ऑब्वियस था, क्योंकि बजट्स में जो भी एलोकेशंस मिलते हैं या जो भी अनाउंसमेंट होती है स्कीम पर, उस पर बेस्ड जो है आपसे क्वेश्चन बन सकता है। अगेन एक नेक्स्ट क्वेश्चन जो जस्ट पूछा गया, जो कि हमारे पेड लेक्चर्स में कवर्ड था सारा, कि in which region of Madhya Pradesh solar floating projects of 600 megawatt capacity is propose. तो ये बहुत ही क्या था, ये कहाँ पर है आपका one, one, one thousand five hundred megawatt capacity in Sagar district, और देखिए 600 megawatt capacity floating project in Omkareshwar reservoir. तो आपका ऑप्शन बी जो है वो बिल्कुल सही था, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे। आगे देखेंगे player of Madhya Pradesh Chinki Yadav is associated with sports, कौन से स्पोर्ट्स एसोसिएटेड है, तो ये है आपकी जो है शूटिंग से। ये अगेन आपके करंट अफेयर्स का पार्ट है, ये करंट अफेयर्स में आपको कवर करना था, अगर आपने कवर किया होगा तो डेफिनेटली आप इसको मार्क कर सकते हैं, खास करके जो भोपाल से रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं जो आपके, अ, मतलब नेशनल लेवल पे परफॉर्म करते हैं, उनसे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो ये जो है एक करंट अफेयर्स का पार्ट था, अगर आपने किया होगा तो आप मार सकते हैं, क्योंकि ये बेसिकली एक फैक्चुअल क्वेश्चन है, ठीक है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं आपका question nine, player of Madhya Pradesh Vivek Sagar जो है वो एसोसिएटेड विद किस स्पोर्ट्स से एसोसिएटेड है, तो ये किससे एसोसिएटेड है आपके हॉकी।
तो आपका ऑप्शन सी जो है वो बिल्कुल सही है। ये होशंगाबाद मध्य प्रदेश से बिलोंग करते हैं। तो अगेन ये जो है क्योंकि एमपी के जो प्लेयर्स जो नेशनल लेवल पे इंटरनेशनल लेवल पे परफॉर्म कर रहे हैं उस पर बेस्ड आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है। ये करंट अफेयर्स में हमारे कवर्ड था, जो कि पेड वाला कोर्सेज था, वहाँ पर हमने करंट अफेयर्स जो एमपी रिलेटेड होगा वहाँ पर ज़रूर कवर होगा ये, ठीक है। तो इसी कारण इस तरह के फैक्चुअल क्वेश्चंस आपको आने चाहिए। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, Katalin Novak became the first female president of which country? तो ये ऑप्शन बी हंगरी से, ये यंगेस्ट प्रेसिडेंट बनी है वहाँ की, 44 इयर्स की हैं। और ये जो है जो खास करके जो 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 आप बोल सकते हैं नेशनल हेड्स चेंज होते हैं, खास करके उस एक साल छः महीने के ड्यूरेशन में जो भी होते हैं, तो आपको थोड़ा बहुत पता होना चाहिए। अगेन ये current affairs factual question, no भी नो कॉन्सेप्ट इसमें अप्लाइड, कोई भी कंसेप्ट इसमें अप्लाइड नहीं होता है। इसको आप जो है एलिमिनेट भी नहीं कर सकते हैं, अगर आपको पता है तो पता है, नहीं पता है तो नहीं पता है, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। स्टेट पीसीएस में ऐसा क्वेश्चन देखने को मिलता है, in which belt the volcanic eruption is maximum. ये क्वेश्चन आपसे बन सकता था जिन्होंने भी GEOGRAPHY का बेसिक्स पढ़ा था या इन पेड कोर्सेज या फ्री इनिशिएटिव में भी पढ़ा था, आपको पता है कि this is ring of fire, जो सरकम पैसिफिक आपका जो रीजन है इसमें क्या है, सारे जगह आप जानते हैं मतलब हाईली एक्टिव टेक्टोनिक एक्टिविटीज होता है, ठीक है, जो further leads to volcanic eruption. तो आपका कौन सा रीजन है बताइए, सरकम पैसिफिक, ऑप्शन बी जो है वो बिल्कुल सही है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे। Marquette range in United States of America is famous for which mineral? Marquette range जो है ये अगेन न्यूज़ में था, ठीक है, इसमें जो है अभी इसके रिसेंटली किसी न्यूज़ की वजह से जो है ये रीजन जो है आप बोल सकते हैं इसमें यूपी एमपी में पूछ लिया है, क्योंकि बहुत ही सेक्लूडेड रीजन है, बहुत मतलब इससे आप फ्रीक्वेंट क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है, डेफिनेटली कुछ न्यूज़ में होगा तभी इसके कारण जो है ये क्वेश्चन बना है। और ये किस चीज़ के लिए फेमस है, तो ये है ऑप्शन डी, ठीक है, आयरन ओर। देखिए अगेन ये डिफिकल्ट क्वेश्चन था, अगर आपसे छूट भी जाता तो कोई फर्क नहीं पड़ता। इस तरह के क्वेश्चन जो है आपको डेफिनेटली नहीं मार्क करने चाहिए, क्योंकि अगर आपको नहीं पता है तो आप पूरी तरह से अंदाज मारेंगे कि uranium, copper, zinc, iron और कुछ भी आपको नहीं पता है इसके बारे में, तो इस तरह के क्वेश्चन आपको एग्जाम में अवॉइड करना चाहिए। अगर आता है तो फिर तो बहुत अच्छा है, तब तो आप सिर्फ स्कोर लेके चले जाएंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Which of the following canal has transformed agriculture activities of western district of Rajasthan? तो इसका सही ऑप्शन है इंदिरा गांधी कैनाल। इंदिरा गांधी कैनाल देखिए इज ओरिजिनली राजस्थान का, इसको स्टार्टिंग में राजस्थान कैनाल बोला गया था, और it is the longest canal in India. It starts at Harike barrage near Harike, ठीक है, और few kilometres down down river from the confluence of the Sutlej and Beas river in Punjab state. और एंड कहाँ करता है ये? Thar desert in the north western of Rajasthan state, ठीक है। तो आपका सही था ऑप्शन डी। चलिए आगे बढ़ते हैं। Question 14, among the following densely populated region which one does not depend directly on agriculture. देखिए इस क्वेश्चन, ये क्वेश्चन था, इसको अगेन आप लॉजिक से बना सकते थे। क्यों? देखिए यहाँ पर क्या था कि does not depend on directly on agriculture, तो यहाँ पर आप देखेंगे तो lower valley of river, river line, basically Africa में कोई भी कंट्री होगा, मतलब कोई भी कंट्री होगा या कोई भी रीजन होगा, वो डेफिनेटली पुअर होगा, ठीक है, और एग्रीकल्चर डिपेंडेंट कंट्री होगा, तो वहाँ पर एग्रीकल्चर ही, एग्रीकल्चर पे बहुत डायरेक्टली डिपेंड करते होंगे। दूसरा आपका eastern plains of China, again जो है वहाँ पर भी आपका जो है एग्रीकल्चर होता है, अच्छा खासा होता है। उसके बाद बचता है जावा, लेकिन यहाँ पे जो ऑप्शन डी दिया हुआ था आपका north eastern United States of America, देखिए ये वाला जो रीजन आप देखेंगे ये बेसिकली क्या है आपका यूएसए, मतलब यहाँ पर जो यूएसए का जो है ये सबसे फाइनेंस कैपिटल कहा जाता है इस साइड का। इस साइड का रीजन जो है पूरी तरह से जो स्टेट्स हैं यहाँ पे फिलाडेल्फिया, न्यूयॉर्क, ठीक है, तो यहाँ सारे जो है इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ बहुत ज़्यादा होता है और बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन है। करीबन ये जो है बोला जाता है ट्वेंटी थ्री परसेंट जो है यूएस के जीडी, यूएसए के जीडीपी में कंट्रीब्यूट करता है रीजन। तो आपके लिए जो है सही ऑप्शन होना चाहिए option D, north eastern United States of America, ठीक है, क्योंकि बाकी आप देख पा रहे हैं कि ये काफ़ी जो है आप बोल सकते हैं, अ, मिड इनकम वाला रीजन या लोअर इनकम वाला रीजन आता है, तो डेफिनेटली वहाँ पर आपका एग्रीकल्चर पे डिपेंडेंट पॉपुलेशन होगा। तो आपका जो है अगर आप थोड़ा सा अंदाज लगाते हैं तो मे भी आप सही ऑप्शन डी जो है मार्क कर सकते थे, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं उसके बाद, out of the total population of one to one crore what was the level percentage of urbanisation in 2011 census of India. तो again census of base question, factual question, अगर आपको पता है तो पता है, नहीं पता है तो नहीं पता है। तो इसका सही ऑप्शन क्या है 31.16%। तो इसके नियर अबाउट आप देखेंगे तो ऑप्शन कौन सा आता है, ऑप्शन डी 31.15%, ठीक है। तो ये जो है था आपका अर्बनाइजेशन था, level of urbanisation according to 2011 census, ठीक है। फैक्चुअल क्वेश्चन है, कुछ किया नहीं जा सकता, अगर आपको पता है तो आपको पता है। Article 338 of Indian constitution deals with, ये अगेन आपका जो है POLITY का बेसिक्स क्वेश्चन है, आपको पता है article 338 deals with the national commission और फॉर शेड्यूल कास्ट, ठीक है। और 338 जो है वो किसके लिए है, शेड्यूल ट्राइब के लिए। अगेन इस तरह का चीज़ आपको याद रहना चाहिए, क्योंकि जो और खास करके अगर कोई कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है तो उसके, उसके रिलेटेड जो आर्टिकल्स है कॉन्स्टिट्यूशन में वो आपको डेफिनेटली पता होना चाहिए था। तो ये वो मान सकते हैं कि आप बेसिक्स POLITY का क्वेश्चन है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, Who among the following can impose the penalty under section 20 of RTI Act? तो इसमें क्या है, as per the section RTI section 21 of RTI Act, the CIC, ठीक है, Central Information Commission and the SIG जो स्टेट के भी होते हैं, has the power to impose a penalty on PIO, जानते हैं पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर जो होता है, while deciding on a complaint or a second appeal कि the penalty can be impose if PIO has refuse to receive an application, ठीक है। अगर पीआईओ ने अपना काम अच्छे से नहीं किया है तो उसके इसमें सीआईसी और एसआईसी जो है वो दोनों पेनल्टी इंपोज कर सकते हैं। तो इसका सही होगा क्या ऑप्शन, ऑप्शन सी, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं एटीन में, con-, uh, controller and auditor general CAG of India submits its reports relating to accounts of union to. यहाँ पर सारे ऑप्शंस को ये बहुत बेसिक क्वेश्चन है। अगेन ये क्या होता है, इनका अपॉइंटमेंट कौन करते हैं, प्रेसिडेंट, और प्रेसिडेंट को जो है ये रिपोर्ट सबमिट करते हैं। आपको पता है कि कौन कौन सा रिपोर्ट होता है आपका, रिपोर्ट ऑन पब्लिक आउट, जो आप तीन तीन रिपोर्ट्स होते हैं on P S Us public account, ठीक है। तो वो सारे रिपोर्ट्स जो है वो कहाँ पे जो है प्रेसिडेंट को देते हैं, और प्रेसिडेंट जो है वो किसको करते हैं, सबमिट करते हैं टू दी पार्लियामेंट, ठीक है। और वहाँ फिर जो है फर्दर इस पर डिस्कशंस होता है। तो आपका सही ऑप्शन था नन ऑफ द अबव, क्योंकि प्रेसिडेंट होता है जो कि रिपोर्ट सबमिट करते हैं। उसके बाद आगे बढ़ते हैं 19, chairperson and member of state public service commission appointed. देखिए इस तरह का क्वेश्चन आपसे इसलिए पूछा जाता है क्योंकि यहाँ पर आपको कंफ्यूजन क्रिएट किया जाए, ठीक है। यहाँ पर अगर आपने कभी पढ़ा होगा कि स्टेट पीसीएस के जो हैं, स्टेट पे जो आपके पब्लिक स्टेट सर्विस कमीशन जो होते हैं उसके जो आपके चेयरपर्सन और मेंबर होते हैं इनको हटाने का पावर जो है वो प्रेसिडेंट के पास है, ठीक है, वो गवर्नर के पास नहीं होता है। लेकिन आपसे क्योंकि आपने ये कभी पढ़ा होगा तो आपको यहाँ पर कंफ्यूजन हो सकता था कि चेयर की उनका अपॉइंटमेंट कौन करते हैं, तो इनका अपॉइंटमेंट जो है वो गवर्नर करते हैं, तो ऑप्शन ए जो है वो बिल्कुल सही है। ये आपको कंफ्यूज करने के लिए क्वेश्चन दिया गया था क्योंकि ये छोटा-छोटा पॉइंट्स जो है आपको याद होना चाहिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ेंगे तो 20 द, ये देखिए ये अगेन एक फैक्चुअल क्वेश्चन था, आपको पता है अगर तो ये क्योंकि बहुत ही डिफिकल्ट क्वेश्चन में बोल सकते हैं क्योंकि डेट किसी को याद नहीं रहता है बहुत, और ऐसा डेट तो बिल्कुल भी याद नहीं रहेगा, तो इस क्वेश्चन को आप लीव कर सकते हैं, लेकिन हम लोग देख लेते हैं इसका आंसर जिन्होंने भी मार्क किया है। The development monitoring and evaluation office D M E O was constituted on, तो यहाँ पर क्या है, द, द, ये जो आप देखेंगे is an attached office of NITI Aayog constituted in September 2015, यानी अगर ऑप्शन देखेंगे तो सितंबर 2015 वाला 18 है, ए ऑप्शन है, तो ये ऑप्शन इसका सही है। लेकिन जिन्होंने भी नहीं मार्क किया है परेशान नहीं होना, इस तरह का क्वेश्चन जो है गलती हो सकता है और एग्जाम सिचुएशन में तो और भी गलती हो सकता है। तो अब जो और फर्दर आपके जो क्वेश्चंस आएंगे जिस वीडियोस में आप देखिएगा वहाँ पर कि आपने कितना सही किया है कितना गलत किया है, ठीक है। और उसके बाद जो है आप डेफिनेटली इसका एक बार इवैल्यूएशन करिए पूरे क्वेश्चन पेपर को, अगर आपने नहीं दिया है, अगर आप इसने आप इस साल अटैम्प्ट नहीं किया तो एक साल अभी आप विदाउट आंसर देखे जो है पहले क्वेश्चन अटैम्प्ट करिए और देखिए कि आपने जो पढ़ा था या आपने जो तैयारी किया था आपका जो है वो उसमें कितना यूजफुल हो रहा है, ठीक है। तो चलिए वेट करिए तब तक नेक्स्ट वीडियो का, नेक्स्ट वीडियो में जो है और भी क्वेश्चंस डिस्कस होंगे।